Aphorism दो सौ तिरपन, टू फिफ्टी थ्री। प्रश्न है, ये कैसे समझें कि रोग बढ़ रहा है? इस प्रश्न के उत्तर में डॉक्टर हैनीमैन साहब ने फरमाया कि सामान्य व्यक्ति के लिए रोग बढ़ने या घटने के लक्षणों की पहचान कर पाना विशेषकर नई प्रकृति के रोगों में बहुत कठिन होता है। रोगी की मानसिक अवस्था, उसके व्यवहार और आचरण संबंधी लक्षणों को देखकर ही इसका पता लगाया जा सकता है। यदि रोग थोड़ा सा भी घटता है तो रोगी को राहत महसूस होती है तथा उसे मानसिक शांति और आराम के साथ प्रसन्नता भी महसूस होने लगती है। उस समय चिकित्सक ये महसूस कर सकता है कि रोगी आरोग्य लाभ की दिशा में बढ़ रहा है, लेकिन जब इससे विपरीत लक्षण उभरें, अर्थात रोगी में मानसिक बेचैनी और अशांति बढ़ने लगे, तो ये समझ लेना चाहिए कि रोग बढ़ रहा है। वस्तुतः इन बातों का शब्दों द्वारा वर्णन नहीं किया जा सकता, केवल रोगी को देखकर महसूस किया जा सकता है। रोग बढ़ने का सबसे प्रमुख और स्पष्ट प्रमाण ये है कि रोगी राहत महसूस करने लगता है तथा उसे मानसिक शांति, आराम, प्रसन्नता महसूस होती है, लेकिन शारीरिक और मानसिक बेचैनी बढ़ने पर यह समझना चाहिए कि रोग बढ़ रहा है। डॉक्टर सरपाल होम्योपैथी। कृपया आप हमारे चैनल को लाइक कर लें, सब्सक्राइब कर लें और अपने कमेंट्स हमारे कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर लिखें।